दोस्तो एक तीन बच्चों का बाप इंडियन आडल सिंगर रेणु नागर को भगा कर ले गया है दोस्तो इस वीडियो को अंतक देखते रहेगा नहीं तो आप बहुत कुछ मिस कर जाएंगे दोस्तो चलिए आज का वीडियो शुरू करता हैं तो दोस्तो राजस्तान की अलवर निवासी सिंगर रेणु नागर को तो सबी लोग जानते हैं क्योंगी दोस्तो 2018 के अंदर वह टीवी शो इंडियन आडल के अंदर दिखाए जी थी जिसके अंदर वह काफी जादा प्रसिद हुई थी क्योंकि वह राजस्तान से थी और दोस्तो आपको बता दो उस शो के अंदर सलमान अली भी मौजूद थे जो की उस शो के विनर रहे थे दोस्तो अब खबर आई है कि जो सिंगर रेणु नागर है उसको एक तीन बचों का बाप बढ़ा कर ले गया है दोस्तो आपको बता दो कि वह जो लड़का था वह बरतपुर का निवासी था और सिंगर रेणु नागर को तबला सिखाने का काम करता था दोस्तो आपको बता दो कि वह यूवक सिंगर रेणु नागर को तबला सिखाता था और वह बरतपुर का निवासी था और वह डेली उनको तबला सिखाने और बजाने का काम करता था लेकिन दोस्तो 30 जून को रात 9 बजे वाई यूवक सिंगर रेणु नागर को बहला फुसला कर भगा कर ले गया है ऐसी रिपोर्ट उसके पिता ने ठाना में दर्ज करवाई है ठाना प्रबारी चोस्कमल सिंग उसकी जांच कर रहे है दोस्तो आपको बता दू कि रेणु नागर इंडियन आडल 10 से काफ़ी ज़्यादा फेमस हुई थी और सभी लोग में हिसाब से उसको जानते होंगे दोस्तो रेणु नागर कोई छोटी मोटी बात नहीं है इसलिए इस केस पर काफी ज़्यादा जोर दिया जा रहा है दोस्तो आपको बता दो कि रेणु नागर अलवर निवासी थी और एक यूवक जो कि भर्तपूर का निवासी था उन्हें तबला सिखाने और बजाने का काम करता था दोस्तो यह तो वक्त ही बताएगा सारी चीजे सारी बाते सारी पड़ते जो है उनके मिलने के बाद ही पता लगे कि एक कैसा क्या स्थीन है और क्या कैसी क्या चीजे हुई है तो दोस्तो जो भी राश्तान की निवासी है वह एक बार comment box में comment करके जरूर बताजिएगा कि आपके अलवर निवासी रेणुनागर के बारे में क्या ख्याल है और आपके अनुसार रेणुनागर खुद भागी है या फिर उनको कोई यूवक बहला फुसला कर लेकर गया है तो दोस्तो अगर आप पहले से रेणुनागर को जानते हैं तो comment box में yes type कीजएगा नहीं तो no type कीजएगा तो दोस्तो इसके बारे में अगर आगे भी कोई update आएगी तो मैं आपको जरूर बताऊंगा तो हमारे चैनल के साथ बने रहेगा और हमारे चैनल को subscribe जरूर कर लेजिएगा ताकि आने वाले auditions और जो भी news खबरे हैं आपको advance में मिलती रहें तो दोस्तो फिलाल आज की वीडियो में इतना ही मिलता है अगली वीडियो में